हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आवर चैनल मैं रोहित लहल हम लोग ट्रिगनोमेट्री चैप्टर से प्रिभियस एर कुशिन स्वाल्व करने वाले हैं जो की सिब्यसी क्लास्टेरिंग में आए हुए और यह आपके आने वाले बोर्ड दोजार पचेस में जो आप बोर्ड देन करने को मिलता है तो यह चैप्टर आपको हेल्प कर सकता है यह वीडियो हेल्प कर सकता है आप अच्छे से वीडियो को फॉलो करें आए शुरू करते है आपको पहले यह ध्यान होना चाहिए कि अगर आप ट्रिकनोमेट्री पर्ड़ है तो उसके कुछ बेसिक फॉर्मूला चलता है आप को फॉर्द कॉइरा आपको ट्रिकनोमेट्री की पाजिटिव और पॉजिटीव और में आपको कॉस्ट एक पॉजितिव यह अपको दियान में होना चाहिए नेक्ट फ्लाइट में लोग देखते क्या है कि इसमें हमको पता होना चाहिए कि एक हम एक राइट आंगल ट्राइंगल पर बात कर रहे हैं तो यहां पे यहमारा क्या हो जागा परपंडेकॉल तो जागा और यह बेस हो जागा और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग 5 theta equal 2 देखत कॉष्स सेग एक्वलटुब मिलेगा कॉष्स PayPal का उल्टा होता है यानि कि एच भाई पी सेग जो हता है Calvin का उलटा होता है मितलब है यह वाई और नोर्ट का उलटा आत्यों यह बॉलक्त एथि यह ये अपको दियान में रखएगा कहीं इस से अski तरह मे जिरो डिगरी 30 डिगरी 45 और 60 और 90 डिगरी आता है यह स्टेंडर्ड टेबल है तो आपको यह टेबल पूरा याद होना चाहिए यह टेबल के भी ना ट्रिगोनमेट्री बना पना बहुत मुश्किल होता है यह सभी फ़र्मूला भी आपको पता होना चाहिए यही इस में इसको यह लिखें कि 10S qa1t h. सब्सक्राइब एक और अधर तरीके से लिखना चाहें तो सब्सक्राइब तो इसके स्टाइब और इसकी है लिखेंगे तो लिखेंगे कॉससेकोद licenses function 2फमृला भी सब्सक्राइब यह फ्रमूला भी आपको पता वनों चाहिए छे बहुतताँ है यह याप को लगंद मिलने अपना petit हां तो आयाए आपको 一सति क्वेर करें है है यह इस्कूश्ट पोड़े रहा है कि आपको 10 A is equal to 3 cot A दिया हुआ है अपको 1 का है मतलु है angle का वैलू बताना है तो हम लोग इसमें क्या करेंगे हैं लोग लीखेंगे अब यह 10 a कहा है तो फिंस 10 a is equal to होता है 1 by cot a इसका हम कलर चेंज कर लेते हैं यह थोड़ा डार्क हो जा रहा है तो पता ने चल पर रहा है इसलिए आलो ले लेते हैं यहां यह क्या होगा यह होगा आपको 10 square a is equal to 3 तो 10 a is equal to क्या हो जागा अंडरूट 3 तो अंडरूट 3 क्या वैलू होता है 10 के फॉर्म में 10 60 डिग्री का वैलू होता है तो इस a is equal to क्या मिल गया 60 डिग्री यह इसका एंसर है ठीक है आए आपको यह समझ माया होगा आए नेक्स्ट कॉशन देखते हैं नेक्स्ट कॉश्चन में बोल के आ रहा है कि सेख थीटा प्लस तैन थीटा इंटू 1 माइनस साइन थीटा है इस इकुल तो यह mcq टैप का क्वेश्चन है तो इसमें आपको सब्से पहले क्या करना होगा कि हम यहां देखते हैं अगर यह सेख थीटा है प्लस टैन थीटा है इंटू 1 माइनस साइन थीटा है हम सेख थीटा को क्या लिख सकते हैं 1 बाई कॉस्ट थीटा को क्या लिख सकते हैं इसको 1-1 ऐसे हैं आप देखे यहां पिल्ज क्या कर सकते हैं एलसे में लेंगे तो एलसे क्या हो जाएगा कॉस्स थीटा होगा यह जागा उन प्लस sin theta into 1 minus sin theta अब अब यह देखो कि 1 plus sin theta into 1 minus sin theta यह किसी identity को follow कर रहे है तो identity formula एक होता है न a plus b into a minus b is equal to a square minus b square यह formula follow कर रहे है मतलब किया हम लिख सकते है 1 का square minus sin square theta divided by cos theta यह क्या हो जागा 1 minus sin square theta is equal to cos square theta by cos theta तो अब को से square cut गया क्या बच गया कि बच गया कि बच गया कि बच गया इसमें answer कौन सा हो जाएगा answer इसका हो जाएगा d आए अब कि आपको यह समझ माया होगा आए अब next दिखते हैं हम यहां देखते हैं कि इस question हम क्या कर रहे है इस question बोल रहा है कि हमारे बाद एम का value दिया हुए 10 theta प्लस से थिटा और प्रोब करना है से थिटा is equal to m square plus 1 by 2m तो हम लोग इसको पहले रहे से solve करेंगे ठीक है यहां LHF में कुछ q2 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 q इसक्वार पर ब्रेक करने के मतलब क्या हुआ है 10 स्कुराइट थीटा प्लस 2 इंटू 10 स्कुराइट थीटा इंटू 10 स्कुराइट थीटा प्लस 1 यहीं होता है अब नीचे वाले को एज इटिज बैसे ही रखेंगे अब इसमें दूखो कि कोई formula फॉलो कर रहा है अगर आप यहां से देखो गये अच्छे रहे है इसमें करते क्या हैं कि इसको 10 Σ्कुराइट थीटा प्लस स्क इसकुराइट थीटा प्लस 210 थीटा इंटू 6 थीटा फलस 1 जो है इसको मैं लो लुखेंगे स्क्वारème तीटा माइनस टेन स्क्वार फिरज़ हो गया हमारे पाली ए यह लिख द झो थे खते फिरफि के थ्रू है है यहां जायगा एड़ेत्ट हिटा यहां बच जायगा क्या कि सिट प्लस की यहां से हम लोग टूसेज 10 थीटा प्लस 6 थीटा 2 से 2 कैंसल हो गया और यह कैंसल हो गया वज़िया हमारे प्रफ के बहुत 6 थीटा आगे ना आई होप कि आपको यह में तर्ट एजी लगा हो और आसानी से बन भी गया हो और आई होप कि आपको समझ में भी आया हो आई यह नेश्ट कोश्चन देखते हैं इसमें बोल क्या रहा है साइन एक वैलू दिया हुआ है तो साइन एक वैलू तो क्या होता है मतलब कि 3 by 5 दिया हुआ तो अगर 3 by 5 दिया हुआ है तो अगर है क्या है ट्रिपलेट भी याने कि 3,4,5 का ट्रिपलेट बनेगा ये तो इसमें हम लोग के पास क्या मिल दिया एगा 10 A is equal to P by B P हमारे पाफ क्या है? 3 है B क्या आएगा? 4 आएगा ठीक है? और अगर इसी के according देखें यहाँ पर cos B is equal to क्या दिया हुए 12 by 13 तो इसका क्या होता है? B by H होता है अगर हम H square करें मतलब कि यह हो जाएगा 169 minus 144 तो क्या जाएगा यह? 25 आएगा 25 किसका होता है? 5 का होता है मतलब यहाँ पर हम यह बोल सकते हैं कि हमारे पाफ P का वैलू क्या आगया? 5 आगया तो इसमें हमको लिखना हो तो 10 B is equal to क्या लिख सकते हैं? 10 B is equal to होता है P by B यानि कि 5 by 12 अब देखो बोला क्या है question में 10 A plus 10 B हमको यह फाइंड करना 10 A plus 10 B 10 A is equal to होता है 3 by 4 है 10 B is equal to क्या है? 5 by 12 है 4 और 12 का एलसियम लेंगे 12 आगा 4 से 3 टाइम में यानि कि 9 और 5 9 5 14 by 12 एंसर क्या आगया? 14 by 12 हम लोग इसको आख सेंपलिफाई कर सकते हैं अभी यह और कटे का ना तो अगर हम इसको कट गेंगे तो 2 से 6 टाइम में आ गया और 7 टाइम मतलब कि मेरे पास एंसर आ गया 7 by 6 यह फाइनल एंसर है आई होपकी है समझ माया होगा आपको आई हम लोग नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं यह देखिए इंपॉर्टेंट क्वेशन है इस टाइप से आपको क्वेशन देखने को मिलता है और इसमें कुछ नहीं करेगा यह आपको यह पूरा कंप्यूर्ट दे देगा सेम और रहेचेस में थोड़ा बहुत चेंजिंग करके और दूसरा क्वेशन बनाता है ऐसा क्वेशन आया हु तो हम यहां से क्या करते हैं यहां पर पहले इसको सिंप्ली स्वाल्म करने का ट्राइए करेंगे ज्यादा दिमाज नहीं लगाएंगे अब यहां पी देखो क्या करते हैं कि हम लोग पूरा का पूरा फंक्शन को नोए टैन के पॉरम में चेंज करने का ट्राइए करते हैं तो यह हो जाएका योगा यह 1-10 already है इसको चेंज करने का जरूत नहीं है अब इसमें क्या हो जाएगा यह होगा टैन ठीटा और यह एल सियम लेंगे तो यह हो जाएगा टैन ठीटा वन माइनस वरी एक मिएड़ यहाँ पर होगा यह टैन ठीटा माइनस वर्ट यह अपके पास वन बाई टैन ठीटा है इसका लेने का जुरूत नहीं है यह जाकर उपर मॉल्टिप्लाई हो जाएगा और यह हो जाएगा यह पर यह को मॉल्टिप्लाई होगा तो 1 बाई टैन ठीटा इंटू 1 माइनस टैन ठीटा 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 अब यह जाएगा यह जाएगा वन माइनस टैन ठीटा है अब हम यहां क्या करते हैं इसका पूरे का ले लेते हैं यह पूरे का लेंगे तो यह सिंबल चेंज हो जाएगा न ठीक है अगर हम इसको टैन ठीटा इंटू टैन ठीटा ऐस् है इसमें किया कि कि मैनस कॉमन निकाल यह थे मानस चेंज हो जाएगा और यहां हो जाएगा यह 10 है यहां के multiply होगा 10 cube theta minus 1 हो जाएगा ठीक है अब इसमें क्या करें यहां क्या हो जाए था हम लेपास था हमारे पास था क्या 10 cube theta minus 1 by 10 theta into 10 theta minus 1 यहां पर देखो आप यह फॉलो कर रहा है एक identity को फॉलो कर रहा है a cube minus b cube is equal to क्या होता है इसका formula इसका formula होता ना a minus b into a square plus a b plus b square यह यह यूज होगा अब लोग इसका ध्यान में रखना a cube plus b cube और a cube minus b cube यहां पर इसको फॉलो करेंगे तो क्या आएगा यह 10 theta plus sorry यहां पर रोगा 10 theta minus 1 by 10 square theta plus 10 theta plus 1 divided by 10 theta into 10 theta minus 1 अब दो क्यों पर रोफ़ों और 10 theta minus 1 कट गया क्या बजिए यहां पर 10 theta tan square theta by tan theta plus tan theta by tan theta plus 1 by 1 by tan theta tan say square cut gaya tan say tan cut gaya I hope you have to see this process and easily this type of question you can see the exam and this is a very important pattern so this type of question you can see the exam इसको अच्छे फे प्राक्टिक पर के रोखो तो आई होब की मैंने आज जितने भी क्वेशन फॉल्ब किया हैं वो आपको इसली समझ में आया होंगे और इसका जो भी बचा हुआ क्वेशन है वो हम लोग अगले नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और आई होब कि आपको आज का फारा कालकुलेशन फारा फॉल्बिंग इजली लगा हो और इजली समझ माया हो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ये अपकमिंग जो भी वीडियो आएगा वो आपको तुर्म नोटिफिकेशन मिल जाए और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस वीडियो के ब